सी जी डी कांस्टेबल एग्जाम के लिए मैथ का पहला मॉडल पेपर देखेंगे, जिसमें हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी ज़रूर दबा लें। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, एक त्रिभुज के तीन कोण तीन अनुपात चार अनुपात पाँच के अनुपात में है, तो कोण कितने अंश के हैं? तो देखिए सबसे पहले एक ट्रायंगल बना लेते हैं त्रिभुज ए बी सी। तो देखिए कोण ए बराबर आपका दिया हुआ है, कोण ए बराबर सॉरी इनका रेशियो दिया हुआ है, कोण ए रेशियो कोण बी रेशियो कोण सी, मतलब त्रिभुज के तीनों कोणों का रेशियो दिया हुआ है कितना, तीन रेशियो चार रेशियो पाँच। तो कोण कितने अंश के होंगे होंगे? तो देखिए त्रिभुज के तीनों कोणों का जो योग होता है अगर देखा जाए वो होता है एक सौ अस्सी डिग्री। तो यहाँ से कोण ए निकाल सकते हैं, तो कोण ए बराबर कितना हो जाएगा, कोण ए की जो रेशियो में वैल्यू वो कितनी है थ्री, तीन को ऊपर रखेंगे और बटे में तीनों कोणों का जो रेशियो का योग होगा वो भी रख देंगे, कितना होगा तीन चार सात और सात पाँच बारह। और कोणों का योग कितना होता है एक सौ अस्सी डिग्री, क्योंकि हमें प्रत्येक कोण बताना है इसलिए एक सौ अस्सी डिग्री का मल्टीप्लाई करेंगे। अब इसको काट देते हैं, तीन चक्कू बारह, चार बार कटा, चार से एक सौ अस्सी काटेंगे तो चार चक्कू सोलह, चार पंजे बीस, तो कोण ए की वैल्यू आ गई पैंतालीस डिग्री। इसी प्रकार कोण बी निकाल लेते हैं, कोण बी कितना है रेशियो में चार, चार को ऊपर रखेंगे और टोटल योग को नीचे रखेंगे और एक सौ अस्सी का मल्टीप्लाई कर देंगे। चार तीन बारह, तीन बार कटा, तीन से हम लोग एक सौ अस्सी काटेंगे तो आपका आ जाएगा साठ डिग्री। कितना आ गया साठ डिग्री। अब कोण सी कैसे निकालेंगे, कोण सी से हम लोग क्या करेंगे, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग पहले बताओ क्या होता है, कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी, ये होता है एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो कोण ए निकाल लिया हम लोगों ने, कितना है पैंतालीस डिग्री, कोण बी निकाल लिया कितना है साठ डिग्री, कोण सी यहाँ से निकाल लेते हैं तो कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी डिग्री के बराबर। पैंतालीस और साठ कितना होता है एक सौ पाँच, तो यहाँ पर कोण सी बराबर हो जाएगा एक सौ अस्सी माइनस एक सौ पाँच, तो कोण सी की वैल्यू आ जाएगी पचहत्तर डिग्री। तो तीनों कोण कौन कौन से आ जाएंगे, एक पैंतालीस डिग्री आया, दूसरा आया साठ डिग्री और तीसरा आया पचहत्तर डिग्री। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा पैंतालीस कामा साठ कामा पचहत्तर। ये किस में आ रहा है, ये आपका आ रहा है ऑप्शन सी में, option C is right answer. अगला क्वेश्चन है, पचहत्तर से सत्तानवे तक की सभी प्राकृतिक संख्याओं का योग क्या होगा। तो देखिए पचहत्तर से सत्तानवे तक सभी क्या है प्राकृतिक संख्याएं तो हैं ये, लेकिन कितनी है संख्याएं टोटल, टोटल संख्या है तैंतीस, सॉरी तेईस। ये सभी कितनी है टोटल संख्या तेईस प्राकृतिक संख्याएं हैं पचहत्तर और सत्तानवे तक। अब देखिए हमें क्या बताना है, उनका योग बताना है। तो इसके लिए एक फार्मूला होता है एस एन, मतलब सभी संख्याओं का योगफल क्या हो जाएगा आपका एन बाई टू और अंदर आ जाएगा ए प्लस एल।
ए जो होता है वो पहला पद होता है, मतलब पहला पद आ जाएगा पचहत्तर, ए बराबर आ जाएगा पचहत्तर। और एल जो होता है वो लास्ट वाला पद होता है, लास्ट कितना आ रहा है सत्तानवे, एल की वैल्यू कितनी हो जाएगी नाइन्टी सेवन। और एन, एन की वैल्यू कितनी है जो कि है आपकी तेईस, मतलब टोटल पद कितने हैं तेईस, एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी ट्वेंटी थ्री। अब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं, वैल्यू पुट कर देते हैं एस एन, मतलब हमें एस ट्वेंटी थ्री की वैल्यू बतानी है। ओके, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी थ्री बाई टू और अंदर आ जाएगा ए प्लस एल मतलब पचहत्तर प्लस नाइन्टी सेवन, ये आ जाएगा। अब आ जाएगा twenty three by two into पचहत्तर और सत्तानवे कितना होता है, ये होता है एक सौ बहत्तर। अब इसको काटेंगे, दो अट्ठे सोलह, दो छंग बारह, छियासी का मल्टीप्लाई तेईस में करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा आंसर उन्नीस सौ अठहत्तर। Option D is right answer. अगला देखिए क्वेश्चन जो है बहुत ही सिंपल सा है। दो धनात्मक संख्याओं का योग उनके वर्गों के योग का बीस प्रतिशत है और उनके वर्गों के अंतर का पच्चीस प्रतिशत है। यदि संख्याएं x और y हैं तो x प्लस वाई बटे एक्स स्क्वायर का मान कितना होगा। तो संख्याएं हमें पता है कौन कौन सी हैं, x और y। चूँकि हमें पता है दो संख्याओं धनात्मक संख्याओं का योग मतलब x प्लस वाई किसके बराबर है, उनके वर्गों के योग के बीस प्रतिशत के बराबर। बीस प्रतिशत मतलब बीस बटे सौ और वर्गों का योग मतलब आपका आ जाएगा x square plus y square, इसके बराबर। ये समीकरण एक बना लेते हैं। आगे बता आगे बताता है इनके जो धनात्मक संख्याओं का योग है दूसरी कंडीशन में उनके वर्गों के अंतर का पच्चीस प्रतिशत है, मतलब पच्चीस बटे सौ यहाँ से हो जाएगा और वर्गों का अंतर मतलब x square minus y square ये है। इसको समीकरण दो बना लेते हैं। अब क्या करते हैं, समीकरण एक में दो का डिवाइड कर देते हैं। तो डिवाइड कर दिया, x प्लस वाई से एक्स प्लस वाई कट गया, सौ से सौ कट गया आपका, तो ये आ जाएगा एक बराबर, एक बराबर किसके बराबर आ जाएगा, तो ये आ जाएगा बीस और अंदर आ जाएगा x square plus y square और बटे में क्या आ जाएगा पच्चीस x square minus y square, ये आ जाएगा आपका। अगर इसको आप सॉल्व करते हैं तो कैसे करेंगे, देखिए पाँच से ये काट देते हैं, पाँच चक्कू बीस और ये पाँच से काटते हैं पचम पच्चीस, चार का ऊपर मल्टीप्लाई होगा मतलब पहले क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, पाँच वाला इधर आ जाएगा। देखिए पाँच का मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर में करेंगे तो फाइव एक्स स्क्वायर और बाई स्क्वायर में करेंगे तो पाँच y square is equal to, अब चार का एक्स स्क्वायर में मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर एक्स स्क्वायर और फिर चार का बाई में बाई स्क्वायर में मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर बाई स्क्वायर। अब देखिए फोर एक्स स्क्वायर उधर जाएगा दूसरे पक्ष में तो माइनस हो जाएगा, तो पाँच एक्स स्क्वायर से फोर एक्स स्क्वायर जाएगा तो एक्स स्क्वायर और यहाँ पे एक्स स्क्वायर आ गया आपका। अब यहाँ पर माइनस का पाँच बाई स्क्वायर है, इधर प्लस का है, तो दूसरे पक्ष में जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, मतलब एक्स स्क्वायर माइनस नौ बाई स्क्वायर इक्वल टू आ जाएगा ज़ीरो। तो यहाँ से एक्स स्क्वायर इक्वल टू क्या आ जाएगा, नौ बाई स्क्वायर, या कह सकते हैं एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थ्री बाई, ये आपकी थ्री बाई आ गई, एक्स की वैल्यू आपकी आ गई थ्री बाई। अब क्या करते हैं, एक्स की वैल्यू को समीकरण एक में पुट कर देते हैं। किसमें पुट कर देते हैं, समीकरण एक में। तो यहाँ पर x प्लस वाई है तो यहाँ पर थ्री बाई हो जाएगा और प्लस बाई हो जाएगा, और ये है बीस बटे सौ, मतलब एक बटे पाँच हो जाएगा, क्योंकि बीस बटे सौ अगर डिवाइड करेंगे तो एक बटे पाँच आ जाएगा। और अंदर क्या है, x square plus y square, x की वैल्यू क्या है, थ्री बाई स्क्वायर, मतलब नौ बाई स्क्वायर अंदर हो जाएगा और प्लस बाई स्क्वायर ये हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करेंगे, four y is equal to एक बटा पाँच into ten y square, ten y square, तो बाई से एक बाई कट जाएगा, पाँच से ये कटेगा दो बार, तो यहाँ से आपका कितना आ जाएगा, दो से फिर काट देंगे इसको, तो आपकी बाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू, मतलब बाई की वैल्यू कितनी आ गई, दो आ जाएगी। अब बाई की वैल्यू दो आ गई, अब हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो ऊपर देखिए, ऊपर कितना एक्स बराबर थ्री बाई है, तो यहाँ पर एक्स बराबर थ्री बाई, थ्री बाई मतलब बाई की वैल्यू कितनी है, दो, तो पुट कर देते हैं दो, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी छः। तो दोनों वैल्यू हमें पता चल गई है, बाई की वैल्यू है दो, एक्स की वैल्यू की छः, मतलब छः और दो, छः और दो आ गए, अब की वैल्यू आ गई, एक्स बराबर छः आ गई, बाई की वैल्यू आ गई दो। अब हमसे पूछा जा रहा है एक्स प्लस वाई बटे एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, तो लिख लेते हैं एक्स प्लस वाई बटे एक्स स्क्वायर, एक्स की वैल्यू है छः प्लस दो बटे दो का स्क्वायर, मतलब आपका आ जाएगा आठ बटे चार, इसे काटेंगे तो आपका आ जाएगा दो। दोबारा कर लेते हैं, एक्स की वैल्यू है छः, एक्स प्लस वाई बटे एक्स स्क्वायर की वैल्यू पूछी गई है, तो एक्स की वैल्यू आपकी आ गई छः प्लस टू ये हो जाएगा और बटे में एक्स स्क्वायर मतलब दो का स्क्वायर हो जाएगा। एक्स की वैल्यू कितनी है, छः है, सॉरी छत्तीस हो जाएगा यहाँ पर, तो यहाँ पर नीचे छत्तीस आएगा, तो इसको काटेंगे हम लोग चार से, चार दूनी आठ, चार नेम छत्तीस, मतलब आपका आंसर आ जाएगा दो बटे नौ। Option C is right answer. अगला क्वेश्चन है, एक विक्रेता 225 की कलाई घड़ी खरीदता है, तो सीपी यहाँ से कितना हो जाएगा 225, और उसकी मरम्मत पर पंद्रह रुपये खर्च करता है, तो सीपी में पंद्रह रुपये और ऐड हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा 240। क्रय मूल्य आपका आ गया 240, और भाई 300 में बेच देता, सेलिंग प्राइस एसपी बराबर कितना है 300। तो देखिए खरीदा 240 में आपका और पड़ बेचा 300 में, तो प्रॉफिट कितना हुआ, प्रॉफिट आपका आ गया 60। 300 में से 240 घटाएंगे तो 60 आ जाएगा। और बटे में परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट अगर निकालना है, जो कि पूछा जा रहा है, बटे में कॉस्ट प्राइस को रख देंगे, मतलब 240 और मल्टीप्लाई कर देंगे 100 का, एक जीरो से एक जीरो कटा, छः से ये काटते हैं, छः दाम साठ, छः चौक चौबीस, अब दो से काटते हैं, दो दूनी चार, दो पंजे दस, फिर दो से काटते हैं, दो पंजे दस, मतलब पच्चीस प्रतिशत आपका आंसर आ जाएगा, twenty five percent. Option C is right answer. Question आपका है, एक वस्तु का विक्रय मूल्य है सात सौ पचास रुपये, मतलब सेलिंग प्राइस आपका कितना है, सात सौ पचास रुपये, और क्रय मूल्य इसके विक्रय मूल्य का चार बटे तीन गुना है, मतलब सीपी किसका है, किसके बराबर है, सात सौ पचास के चार बटे तीन गुना इसके बराबर है। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, यहाँ से सीपी निकाल लेंगे। तो इसको कैसे करेंगे, काटते हैं सबसे पहले तीन से ये काटेंगे, तीन एकम तीन, तीन पाँच पंद्रह, सॉरी तीन दूनी छः और तीन पाँच पंद्रह और ज़ीरो, ढाई सौ ये हो गया, ढाई सौ में चार का मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आ जाएगा हज़ार रुपया। Selling price sorry cost price आ गया हज़ार रुपया। तो हमसे हानि पूछी जा रही है, हानि कितनी होगी। देखिए खरीदी एक हज़ार में तो और बेची सात सौ पचास में, तो लॉस कितना हो जाएगा, तो हज़ार में से सात सौ पचास घटाएंगे तो आपका आ जाएगा ढाई सौ का। परसेंटेज ऑफ लॉस पूछा जा रहा है तो नीचे कॉस्ट प्राइस को रख देंगे, कितना है हज़ार रुपया, और मल्टीप्लाई हंड्रेड कर देंगे, तो दो जीरो से दो जीरो कटा, एक जीरो से एक जीरो कटा, तो आपका आ जाएगा पच्चीस percent. Option D is right answer. Question आपका है, यदि ए का नब्बे प्रतिशत मतलब ए का मतलब मल्टीप्लाई नब्बे प्रतिशत मतलब नब्बे बटे सौ किसके बराबर है, बी के तीस परसेंट के बराबर, मतलब बी इंटू तीस बटे सौ। देखिए दो जीरो से दो जीरो ये कटा, एक जीरो से यहाँ से एक जीरो कट गया, मतलब नाइन ए इक्वल टू आ जाएगा थ्री बी। तीन से ये काट देते हैं तो तीन बढ़ जाएगा, तो three A equal to V आ जाएगा, या ए कह सकते हैं ए बटे we equal to आ जाएगा एक बटा तीन। तो हमसे पूछा रहा बी रेशियो ए की वैल्यू, बी की वैल्यू क्या है तीन, तो बी रेशियो ए की वैल्यू क्या आ जाएगी three ratio one. Option A is right answer. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। एक परीक्षा में अस्सी प्रतिशत छात्र अंग्रेजी में उत्तीर्ण हुए, पचासी प्रतिशत छात्र गणित में उत्तीर्ण हुए और पचहत्तर प्रतिशत अंग्रेजी तथा गणित दोनों में। यदि चालीस छात्र दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण रहे तो छात्रों की कुल संख्या क्या होगी। सबसे पहले कुल उत्तीर्ण देख लेते हैं कितने हैं पास वाले। तो देखिए पचासी ये पचहत्तर ये, तो पचासी को पचहत्तर में जोड़ देंगे और क्या करेंगे, जो दोनों छात्रों जो दोनों विषयों में उत्तीर्ण है उन उसको इन दोनों में से घटा देंगे। कितने उत्तीर्ण हैं दोनों में, तो दोनों में उत्तीर्ण हैं आपके चालीस छात्र, सॉरी दोनों में उत्तीर्ण है पचहत्तर प्रतिशत, तो पचहत्तर इसमें से घटा देंगे। अरे हटाओ बहुत सड़ी। अगला है, एक परीक्षा में अस्सी छात्र उत्तीर्ण अंग्रेजी में उत्तीर्ण हुए अस्सी प्रतिशत और पचासी प्रतिशत गणित में उत्तीर्ण हुए, पचहत्तर प्रतिशत अंग्रेजी में तथा गणित दोनों में। तो यहाँ पर परसेंटेज ऑफ पास निकाल लेते हैं कितने पास हुए। अंग्रेजी में हुए अस्सी प्रतिशत और गणित में हुए पचासी प्रतिशत और दोनों में कितने हुए पचहत्तर प्रतिशत। तो दोनों को जोड़कर हम लोग इसमें पचहत्तर घटा देंगे तो आपका पास का परसेंटेज निकल आएगा।
अस्सी और पचासी कितना होता है? एक सौ पैंसठ। एक सौ पैंसठ में पचहत्तर जाएगा तो आपका कितना निकल के आएगा? तो नाइन्टी प्रतिशत पास हो गए। फेल कितने हुए होंगे फिर? तो हंड्रेड प्रतिशत होता तो दस प्रतिशत फेल हो गए। अब देखिए क्या कहता है, यदि दस चालीस छात्र दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण रहे तो छात्रों की कुल संख्या कितनी होगी? चालीस छात्र, मतलब दस प्रतिशत की वैल्यू किसके बराबर है? चालीस छात्रों के बीच। तो एक परसेंट की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी? चार के बराबर। पूछा जा रहा है छात्रों की कुल संख्या क्या है? छात्रों की कुल संख्या वैसे होती है हंड्रेड प्रतिशत, तो हंड्रेड प्रतिशत की वैल्यू पूछी जा रही है, तो यहाँ से आ जाएगी चार सौ। Option A is right answer. बहुत ही सिंपल सा है, देख लेते हैं। दो वर्गों की भुजाएं क्रमशः बारह मीटर और पाँच मीटर हैं। तो पहले वर्ग का क्षेत्रफल मान लेते हैं ए वन, सॉरी पहले वर्ग का क्षेत्रफल मान लेते हैं एस वन, जो कि है बारह मीटर। तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है? भुजा स्क्वायर। तो पहले क्षेत्रफल की भुजा कितनी है? बारह मीटर, मतलब बारह का स्क्वायर। अब दूसरे वृत्त, दूसरे वर्ग का क्षेत्रफल क्या आ जाएगा? भुजा स्क्वायर मतलब पाँच का स्क्वायर, तो यहाँ से पाँच का स्क्वायर हो जाएगा। अब आगे कहता है जिस वर्ग का क्षेत्रफल इन दोनों वर्गों के क्षेत्रफलों के योगफल के बराबर है, तो नए वर्ग का क्षेत्रफल, तो लिख लेते हैं नए वर्ग का क्षेत्रफल या एरिया कह सकते हैं, किसके बराबर है? इन दोनों वर्गों के योगफल के बराबर, इन दोनों वर्गों के क्षेत्रफल के योग के बराबर, मतलब बारह स्क्वायर प्लस पाँच स्क्वायर इसके बराबर है। ओके गाइस, अब क्या करना है हमको? अब करना है इसको जोड़ देना है, एक सौ चौवालीस और प्लस पच्चीस। तो नए वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है? भुजा स्क्वायर। तो हमें भुजा बतानी नए वर्ग के क्षेत्रफल, तो भुजा स्क्वायर इक्वल टू किसके बराबर हो जाएगा? एक सौ उनहत्तर। तो भुजा यहाँ से कितनी निकल आएगी? अंडर रूट एक सौ उनहत्तर, मतलब आपका आ जाएगा तेरह, तेरह metre. Option D is right answer. आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।